hello dosto, आज मैं आप लोगों को अपने क्रेन का पूरा फंक्शन दिखाऊंगा। तो ये जो दिख रहा है आपको, ये मास्टर कंट्रोलर है, L T C T main hoist और रोटेटर का। ये देखिए, ये पावर ऑन ऑफ करने वाला जो पैनल है, और वो जो आपको सामने दिख रहा है वो मेरा मैग्नेट है, जिससे मैं लोहा पकड़ के लेके जाता हूँ, छोड़ता हूँ, रखता हूँ। इसी से मैग्नेट से ही काम किया जाता है। चलिए और बाकी आपको दिखाता हूँ। देखिए फर्नेस से जो है लोहा मेल्ट होके जा रहा है ढलाई के लिए। अब यहाँ पर हमारा पीछे जो है क्रेन के ये पावर जो है कनेक्टर, यहाँ पे पावर कनेक्टर होता है, ठीक ना। इसी से पावर सप्लाई आता है क्रेन में। अब चलिए, अब चलते हैं ऊपर, और ऊपर मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या रहता है। देखिए तो ये मोटर है जो एलटी का है, राइट लेफ्ट जाने के लिए, और उसमें एक पुली लगा हुआ है और गियर बॉक्स है, और फिर गियर बॉक्स से कनेक्शन है व्हील का, जो कि हमारे क्रेन का व्हील है। ये आपको दिख रहा होगा। तो ये हमारे क्रेन का व्हील है और ये गियर बॉक्स है और उसमें छोटा सा ब्रेक है और ये मोटर है। अब चलिए आगे और दिखाता हूँ आप लोगों को। तो ये सारे पैनल हैं, ठीक है, सारे सप्लाई इसी में आता है। एक एक कंट्रोलर का अलग अलग पैनल है, ठीक है। और मैग्नेट का भी पैनल इसी में है, आगे मैग्नेट का पैनल है। और वो आगे जो दिख रहा है वहाँ पर भी मोटर है, एलटी का ही। दोनों तरफ मोटर रहता है, जिससे क्रेन बढ़िया से राइट और लेफ्ट होता है। देखिए एक यहाँ पर मोटर है और सेम वैसे ही गियर बॉक्स है, और गियर बॉक्स से कनेक्शन जो है व्हील का दिया हुआ है। अब मैं आपको चलता हूँ लेके सिटी के ऊपर। सिटी के ऊपर दिखाता हूँ कि कैसा क्या क्या रहता है। तो ये देखिए मोटर जो दिख रहा है आपका, ये रोटेटर का मोटर है, जो कि मेरा मैग्नेट घूमता है चारों दिशाओं में, उसके लिए ये है। उसका कंट्रोलर भी आपको मैं दिखाया हूँ। और जो ऊपर दिखाई दे रहा है ड्रम, वो ड्रम है मेन होस्ट का, अप डाउन का, अप डाउन का मेन होस्ट का ऊपर जो ड्रम दिखाई दे रहा है आपको, वो ये चलिए नज़दीक से दिखा रहा हूँ, देख लीजिए। ये ड्रम है, एक साइड का ये ड्रम है, दूसरे साइड का उधर ड्रम है, बीच में गियर बॉक्स है, देख लीजिए। और वो जो मेटर मोटर है, मेन मोटर वही है, और उसका दो ब्रेक है, हैवी ब्रेक है, थ्रस्टर के साथ कनेक्ट किया हुआ है। थ्रस्टर का काम होता है जो कि ब्रेक लगाना, अगर जब हमको रोकना है तो थ्रस्टर ही उस पर जाके कंट्रोल करता है ब्रेक को। तो देख लीजिए कितना बड़ा गियर बॉक्स है, और दोनों साइड ड्रम है। और देखिए उधर लाल लाल जो दिख रहा है ना, वो बिलेट आ रहा है लोहा ढलाई होके, वही ठंडा हो जाएगा तो मुझको वही उठाना है, ठीक है। ये देख लीजिए ब्रेक का ये कैसा दिखाई दे रहा है। तो इतना ही कुछ है मेरे क्रेन में दोस्तों। वीडियो को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए।